हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने लैपटॉप की या फिर डेस्कटॉप की स्क्रीन को अपने मी टीवी या फिर किसी Android TV में आप कास्ट कर सकते हो। आपको किसी भी थर्ड पार्टी ऐप की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके लैपटॉप में ही या फिर आपके डेस्कटॉप में ही वो फीचर है जिसकी मदद से आप इजीली अपने लैपटॉप की स्क्रीन को कास्ट कर सकते हो अपने टीवी में। और इस लॉकडाउन में हो सकता है कि काफ़ी लोगों को ऐसे बड़ी डिस्प्ले की ज़रूरत पड़ती हो कुछ देखने के लिए या फिर आपको कुछ टाइप वगैरह करना है, अगर आपको छोटी स्क्रीन में प्रॉब्लम होती है तो कहीं ना कहीं ये ऑप्शन या फिर आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकती है। वीडियो को पूरा देखिए, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपने लैपटॉप की स्क्रीन को कास्ट कर सकते हो। Android TV अगर आपके पास है तो हंड्रेड परसेंट आप काम कर पाओगे, वो किसी भी ब्रांड की हो, सब में दोस्तों ये काम करने वाली है बिल्कुल सही से। तो फिलहाल अभी जो आप डिस्प्ले देख रहे हो ये मेरी टीवी की ही डिस्प्ले है। अब मैं इसको एक बार डिस्कनेक्ट करता हूं। अभी आप दोस्तों देख सकते हो कि मेरे टीवी की ये होम स्क्रीन आपको दिख रही है, मेरी मी टीवी फोर ए फोर्टी इंच है। अभी मेरी आपको टीवी की होम स्क्रीन दिख रही है और साइड में आपको मेरी लैपटॉप की स्क्रीन दिख रही है। अब अगर आपको कास्ट करना है तो इसके लिए करना क्या होगा, आपको सबसे पहले आपको अपने लैपटॉप की सेटिंग में जाना होगा। फिलहाल मेरा विंडोज टेन है तो मैं अपने विंडोज टेन के लैपटॉप की सेटिंग में जाता हूँ, आपको सेटिंग में जाना होगा। इसके बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है सिस्टम बोल के, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। फिर दोस्तों यहाँ पर आप स्क्रॉल करोगे, यहाँ पर आपको डिस्प्ले में चले जाना है। अगर आप डिस्प्ले पर नहीं हो तो आपको डिस्प्ले पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा connect to a wireless display. ये पहला प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसे दो प्रोसेस आगे भी मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आपके लैपटॉप में ये ऑप्शन आपको नहीं दिख रहा है, आगे दो नए और तरीके बताने वाला हूँ, उसकी मदद से भी आप अपने स्क्रीन को कास्ट कर सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जरूरत आपको एक ही कॉमन पड़ेगी इन तीनों ही प्रोसेस के लिए कि आपका लैपटॉप और आपका टीवी सेम इंटरनेट से कनेक्ट होना चाहिए। चाहे आप अपने फोन का हॉटस्पॉट ऑन कर लो, उसी के वाईफाई से अपना टीवी कनेक्ट कर दो और उसी के वाईफाई से आप अपना लैपटॉप कनेक्ट कर दो, तो ही ये प्रोसेस काम करने वाला है। अब जस्ट मुझे करना क्या, connect to a wireless display के ऊपर कनेक्ट करने से पहले आपको क्या करना है, आपको अपने टीवी के ऐप्स में जाना है और मीरा कास्ट बोल के मी टीवी में एक ऐप आपको मिलता है, शायद ये ज्यादातर सभी ब्रांड्स की टीवी में आपको देखने को मिल जाएगा। मीरा कास्ट को आपको ओपन कर लेना है और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कनेक्ट हुआ वायरलेस डिस्प्ले के ऊपर कनेक्ट करना है, आपको क्लिक करना है और आप देख सकते हो कि लैपटॉप में आपको एंड्रॉइड मी टीवी बोल के दिख जाएगा। अब मुझे इसके ऊपर में एक बार क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा, चार से पांच सेकंड का कनेक्शन स्टेबल होने में, और आप देख सकते हो कि मेरे टीवी में कनेक्शन सक्सेसफुली स्टेबल हो चुका है। अब मैं जो अपने लैपटॉप में कर रहा हूं वो मुझे मेरे टीवी में दिख रहा है। आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पर कुछ भी कर रहा हूं वो डायरेक्टली टीवी में हो रहा है। लैग वगैरह यहाँ पर बिल्कुल भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। काफी सही ये प्रोसेस है, बिल्कुल आपको किसी थर्ड पार्टी ऐप को इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। आपके लैपटॉप से ही डायरेक्टली आप अपने स्क्रीन को कास्ट कर सकते हो। आप कुछ भी करोगे वो आपको आप टीवी के डिस्प्ले के ऊपर दिख जाएगा।
कोई प्रॉब्लम, कोई इशू यहाँ पर आपको आने वाला नहीं है। आप देख सकते हो कि इस तरह से आप अपने लैपटॉप की स्क्रीन को wirelessly cast कर सकते हो। तो चलिए इस प्रोसेस को हम दोस्तों बंद करते हैं और दूसरा प्रोसेस आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरह से आप उसको भी कर सकते हो। तो मैं इसको यहाँ से डिस्कनेक्ट करता हूं और अभी टीवी में ऑटोमेटिकली ये डिस्प्ले हट जाएगी दो तीन सेकंड बाद। आप देख सकते हो दोस्तों मेरा होम स्क्रीन फिर से आ गया मेरा टीवी का। अब सेकंड प्रोसेस जो आपको यूज करना है, आपको अपना गूगल क्रोम का ब्राउजर ओपन कर लेना। आप देख सकते हो कि मैंने अपने लैपटॉप में इसको ओपन कर लिया है। इसके बाद में जब आप ऑप्शन में जाते हो तो साइड में तीन डॉट पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है आपको कास्ट बोल के, इसके ऊपर में आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका android TV आ गया। ध्यान ये रखना है कि आपका टीवी और आपका लैपटॉप सेम वाईफाई से कनेक्ट होना चाहिए, तभी ये सारे प्रोसेस आपको दिखेगा, तभी आपका टीवी यहाँ पर जल्दी से आ जाएगा। अब इसके बाद में यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है सोर्सेस का, इसके ऊपर में तीन ऑप्शन आपको दिख जाएगा। पहला कास्ट टैब, कास्ट टैब पे अगर आप क्लिक करोगे तो सिर्फ आपका सिर्फ क्रोम ब्राउजर ही कास्ट होगा आपके टीवी में, आपकी पूरी होम स्क्रीन कास्ट नहीं होगी। सेकेंड ऑप्शन है कास्ट डेस्कटॉप, तो कास्ट डेस्कटॉप पे आप जब क्लिक करोगे तो आपकी पूरी डिस्प्ले कास्ट हो जाएगी, चाहे आप गूगल क्रोम पर हो या फिर नहीं हो, सब कुछ जो आपके डिस्प्ले में दिखेगा वो सब कुछ कास्ट हो जाएगा आपकी टीवी में। एंड सेकेंड वन है फाइल कास्ट, तो इससे आप फाइल को अपने कास्ट करके देख वगैरह सकते हो। तो यहां पर आपको सिलेक्ट करना है कास्ट डेस्कटॉप। कास्ट डेस्कटॉप को सिलेक्ट करके आपको android TV के ऊपर में ऐसे क्लिक कर देना है। इसके बाद में कुछ इस तरह से आपके सामने एक नई विंडो ओपन होगी। यहाँ पर आपको जो है इस जो यहाँ पर आपको एक दिख जाएगा कि आपका डिस्प्ले में क्या कास्ट हो रहा है, इसके ऊपर में आपको क्लिक करके और शेयर के ऊपर में क्लिक कर देना। आप देख सकते हो कि तुरंत ही मेरे लैपटॉप की स्क्रीन कास्ट हो गई है गूगल क्रोम की मदद से। अगर आपके लैपटॉप में वो जो मैंने पिछला वाला आपको ऑप्शन बताया था वायरलेस डिस्प्ले, अगर वो नहीं, जैसे विंडोज सेवन वगैरह है, एट है, आप नहीं ढूंढ पा रहे हो, तो गूगल क्रोम सबके ही लैपटॉप में या डेस्कटॉप में होता है, तो इसकी भी मदद से आप जो है यहाँ पर कास्ट कर सकते हो। कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल आसानी से कास्ट हो जाएगा। लैग वगैरह आपको यहाँ पर बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। लैग वगैरह आपको देखने को तब मिलेगा जब आपकी इंटरनेट स्पीड ज्यादा सही नहीं होगी तभी। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको दूसरा ऑप्शन दिखा दिया, आप कुछ भी करोगे वो आपके टीवी पर दिख रहा है, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। अब आप इसको भी यहीं से जाके ऑप्शन में जाओ, कास्ट के ऊपर आप क्लिक करो, इसके बाद में यहाँ पर स्टॉप कास्टिंग कर दो तो जो है कास्टिंग बंद हो जाएगी और आपके टीवी में होम स्क्रीन आपका दिखने लगेगा नॉर्मल जो होता है। अब जो तीसरा प्रोसेस है वो भी एक ब्राउजर की मदद से है। अब आपको क्या करना है, आप सभी के लैपटॉप में डेस्कटॉप में माइक्रोसॉफ्ट एड्स बोल के एक ब्राउजर आपको मिलता है इनबिल्ट। अब दोस्तों ये माइक्रोसॉफ्ट एड्स ये ब्राउजर है जो आपको आपके लैपटॉप में देखने को मिल जाता है, ये बाय डिफॉल्ट आता है कंपनी की तरफ से। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको तीन डॉट पे क्लिक करना है, इसके बाद में आपको जाना है मोर टूल्स के अंदर में, फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कास्ट मीडिया टू डिवाइस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको android TV दिख गया, सेम गूगल क्रोम का जो फीचर है, जो ऑप्शन है, सेम वैसे ही करना है आपको, बस ध्यान ही रखना आपका टीवी और आपका इंटरनेट सेम वाईफाई से कनेक्ट होना चाहिए। अब आपको यहाँ पर भी ऑप्शन वही मिलता है, सोर्सेस में आप क्या कास्ट करना चाहते हो, यहाँ पर आपको कास्ट डेस्कटॉप पे क्लिक करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना android TV का। यहाँ पर एक प्रीव्यू आ जाएगा, कि ऐसे आपकी डिस्प्ले कास्ट होनी है, इसके ऊपर आप क्लिक करिए और शेयर पर आप क्लिक कर दीजिए। तो इसकी भी मदद से आपकी जो डिस्प्ले है वो कास्ट हो जाएगी। आप देख सकते हो यहाँ पर बिल्कुल सही सही ये काम कर रहा है। आप बैक वगैरह जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी आपके लैपटॉप के डिस्प्ले में दिख रहा है वो सब कुछ आपको आपके टीवी के डिस्प्ले में दिखने लगेगा। कुछ इस तरह से आप दोस्तों यहाँ पर कुछ भी कर सकते हो, वायरलेस ये पूरा प्रोसेस काम कर रहा है। तो इस तरह से आप जो है अपने लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप की डिस्प्ले को इजीली कास्ट कर सकते हो अपने Android TV में। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी और आप समझ गए होंगे कि किस तरह से आप अपने लैपटॉप की स्क्रीन को कास्ट कर सकते हो अपनी मी टीवी में या फिर किसी Android TV में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दीजिए कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।